हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक और नए video में। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं। इस video में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप vn पर qr code से एडिटिंग कर सकते हैं। vn qr code जो है उसको यूज करके आप कैसे vn पे एडिटिंग कर सकते हैं, बिल्कुल आसानी से आपको एकदम कर सकते हैं video editing vn से, बिना आपको कुछ मेहनत किए हुए। सिर्फ आपको qr code scan करना है और उसके बाद आपका जो video है वो ईजिली एडिट हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर vn को ओपन कर लेना है। vn को जैसे यहाँ पर ओपन करेंगे तो video को अंत तक देखते रहिएगा, आगे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको qr code लेना है vn का। तो यहाँ पर आपको vn application यहाँ पर ओपन कर देना है और यहाँ पर आपको 3 लाइन्स पर क्लिक कर देना है ऊपर में। तो देखिए जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर स्कैन का ऑप्शन खुल के आ रहा है, आपको यहाँ पर स्कैन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो vn code है उसको आप यहाँ पर जो आपने कोड का स्क्रीनशॉट लिया है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो जैसा कि मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे सेलेक्ट करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने जो है कि थोड़ा सा लोडिंग लेगा और उसके बाद आपके सामने इस तरीके से वो video का जो है फॉर्मेट चला आएगा, जिस तरीके से आपका video बनेगा। तो देख सकते हैं इस तरीके से आपका video दिखेगा। तो आपको यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक कर देना है यहाँ पर। तो जैसे क्लिक करेंगे डाउनलोड पर तो इसका जो है डाउनलोडिंग होने लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स ये डाउनलोड हो जा रहा है तो मैं आगे का इसका प्रोसेस आपको बताता हूँ। जैसा डाउनलोड हो जाएगा तो आपको यहाँ पर यूज template पे क्लिक कर देना है। आप जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से तो आपको यहाँ पर देखिए नीचे में लिख के आ रहा है suggest use some photos in same colour. यहाँ पर नाइनटीन उन्नीस फोटो यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए कह रहा है। तो आप यहाँ पर 19 ना करके आप यहाँ पर एक फ़ोटो को यहाँ पर सेलेक्ट करिएगा सिंपल में। तो चलिए हम एक फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, बस आपको मैं दिखा रहा हूँ। चलिए यहाँ पर मैं एक सेलेक्ट कर लेता हूँ और एक फ़ोटो मैं और सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मैं इसको एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ऑटोमेटिकली जो है पूरा का पूरा यहाँ पर 19 फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं सिर्फ 2 फोटो मैंने सेलेक्ट किया है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से देखिए बन के आ जाएगा ये। आप फोटो जो है कि फ़ोटो का साइज़ बढ़िया रखिएगा। फिलहाल मेरे यहाँ पर फ़ोटो का साइज़ नहीं अच्छा सा है, मैंने आपको सिर्फ बताने के लिए बता दिया है और फोटो सेलेक्ट कर लिया। तो इस तरीके से आप जो है कि अपना video qr code से बना सकते हैं। और यहाँ से आपको ऊपर में देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है एरो का, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से रिजोल्यूशन सेलेक्ट कर सकते हैं और एफ पी एस सेलेक्ट करके आप यहाँ पर एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देंगे तो जो video है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये डाउनलोडिंग जो इसका चलने लग जाएगा और ये जो डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अपना जो video आप एडिट कर सकते हैं vn बारकोड से। अब बारकोड आप कैसे ले सकते हैं vn का, आप बारकोड vn का कहाँ से ला सकते हैं, तो कुछ नहीं करना फ्रेंड्स, आपको सिंपली से यहाँ पर आना है इंस्टाग्राम पर। इंस्टाग्राम पर आने के बाद आपको इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में यहाँ पर सर्च कर लेना है vn code. यहाँ पर vn code जैसे सर्च करेंगे तो देखिए इस तरीके से आपके सामने जो जितना भी qr code होगा vn code का देख सकते हैं, video editing का या फिर फोटो का, तो इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा। और आप इन सबका स्क्रीनशॉट लेकर आप अपने जो vn code में स्कैन कर सकते हैं। vn application में इन सभी कोड को स्कैन करेंगे और उसके बाद फोटो सेलेक्ट कर लेंगे, आपका video जो है ईजिली बन जाएगा। तो इस तरीके से आप vn से vn के कोड से आप इजीली वीडियो को एडिट कर सकते हैं और फोटो को भी। तो अगर वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।